Hello students, welcome to my YouTube channel Aim on Target. Friends, आज हम लोग करने वाले हैं Class 10 geography यानी भूगोल विषय का पार्ट वन, जिसका सब पार्ट है, ठीक है, जिसका नाम है jal sansadhan। इसके 25 सुपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। ओके, जैसा कि जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि itihas के 5 विषय का ऑब्जेक्टिव अपलोड हो चुका है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से चैप्टर नंबर 1, 2, 3, 4 और 5 आराम से सभी के 30-30 ऑब्जेक्टिव, किसी में 40 है, किसी में 50 भी है, ऑब्जेक्टिव आराम से चैप्टर वाइज कर सकते हैं। उसी तरह भूगोल का भी ये सीरीज शुरू हुआ है, जिसमें jal sansadhan आज हम लोग करने वाले हैं। और जो लड़के आज पहली बार चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे, क्योंकि हमारे इस चैनल पर हर एक चीज़ बिल्कुल मुफ्त में यानी फ्री में आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर भी करना है अपने फ्रेंड सर्कल में कि एम ऑन टारगेट चैनल पर हर चीज़ मुफ्त मिल रहा है। साथ ही बहुत जल्द हम लोग आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि मॉडल सेट, मॉडल सेट सभी विषय का कम से कम पाँच पाँच, सभी विषय का कम से कम पाँच पाँच मॉडल सेट करने वाले हैं। एक में कम से कम 40 प्रश्न होगा और ये ओवरऑल किताब से मिला के होगा, मतलब पूरे किताब से मिला के होगा। तो बहुत जल्द प्रश्नों का बरसात होने वाला है, चाहे वो सब्जेक्टिव हो चाहे ऑब्जेक्टिव हो, ठीक। इसमें सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों होंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर करना है। तो आइए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और जो भी लोग लाइव जुड़े हुए हैं वो जवाब देते चलेंगे। प्रति व्यक्ति वर्ष, प्रति वर्ष जल उपलब्धता की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? एक सौ बयासीवा, एक सौ सत्तावन, एक सौ एक या एक सौ तैंतीस। ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर करना है और जो भी लोग लाइव जुड़े हुए हैं वो कमेंट देते चलेंगे। और क्लास अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है एक सौ तैंतीसवां स्थान भारत का पूरे विश्व में है। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा हम उसको उसी वक्त इंपॉर्टेंट करवा देंगे। आइए, वर्षा जल संग्रहण ढांचा, ठीक है, मतलब वर्षा जल को संग्रह करने के लिए यानी इकट्ठा करने का जो ढांचा है वह कौन से राज्य में एक कानून बनाकर अनिवार्य कर दिया गया है? बिहार, तमिलनाडु, राजस्थान या कर्नाटक? जवाब दीजिए और इसको इम्पोर्टेंट कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ चुका है। तो ये प्रश्न का सही जवाब लाइव जो भी लोग जुड़े हैं आराम से जवाब देते चलेंगे। तमिलनाडु इस प्रश्न का सही जवाब है। कभी भी इस चक्कर में मत रहिएगा कि वो आ रहा है तो हम आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, या हम आ रहे हैं वो नहीं आ रहे, तो उसके चक्कर में रहिएगा तो फिर फंस जाइएगा। आइए तीन नंबर क्वेश्चन, बिहार में अति जल दोहन से, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जल का दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? फ्लोराइड, क्लोराइड, आर्सेनिक या लोह? लोह यानी लोहा, उसी को बोलते हैं। ठीक, तो कौन ऐसा तत्व है जिसका संकेंद्रण बढ़ा है अति जल दोहन से? तो वो है आर्सेनिक। बिहार के पानी में इसकी मात्रा अत्यधिक हो रही है, दिन पर दिन ये बढ़ता ही जा रहा है, इसीलिए अधिक से अधिक घरों में वाटर फिल्टर, आरओ ये सब लगाए जा रहे हैं। आइए क्वेश्चन नंबर चार, कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागर में निहित है? आपको पता है कि महासागर में पानी का मात्रा कितना होता है, उसमें ये पूछा है कि कुल जल का कितना प्रतिशत है, तो कुल जल का छियानवे दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, देखिए इतना एग्जैक्ट पूछेगा नहीं आपको, पंचानवे से छियानवे प्रतिशत याद रखना है। इतना एग्जैक्ट एक एक पॉइंट में नहीं पूछेगा, थोड़ा सा इधर उधर करके पूछेगा। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कर लीजिए क्योंकि ये साइंस से भी क्वेश्चन रिलेटेड है। तो एक प्राणी के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा होती है? तो आपको पता है कि पैंसठ प्रतिशत जल की मात्रा होती है। ओके, तो ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन साइंस से भी देखिए किस प्रकार से जुड़ा हुआ है। इसी लिए बोलते हैं हर एक चीज को अच्छे से समझते हुए और मन से पढ़िए। ये क्वेश्चन भी भी आई क्वेश्चन है। देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? V V I question, hundred percent guarantee वाला क्वेश्चन ये सब है। तो डॉक्टर नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर नहीं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे और इनका जन्म बिहार में हुआ था, याद रखना ये भी क्वेश्चन आता है। लेकिन भारत का मंदिर बांधों को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। आइए सेवन नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, वृहत जल में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? मतलब पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा जल होने के कारण पृथ्वी को सबको पता है क्या कहते हैं, नीला ग्रह कहते हैं। ऑप्शन बी जो लोग दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है।
आइए आठ नंबर क्वेश्चन, यहाँ से इन सभी क्वेश्चंस को ऐड करते हुए चलिएगा, इसमें से आपको एक से दो क्वेश्चन दिखने वाले हैं। खारे जल का सबसे बड़ा झील कौन सा है? बैकाल, लोनार, कैस्पियन सागर या मृत सागर? यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं हर एक साल। तो राइट आंसर कैस्पियन सागर खारे जल का सबसे बड़ा झील है, ठीक, याद रखिएगा। मीठे जल का सबसे बड़ा झील कौन सा है? खारे जल का तो कैस्पियन सागर है, ठीक। मीठे जल का सबसे बड़ा झील कौन सा है? तो याद रखिए सुपीरियर झील। ओके, इंपॉर्टेंट कर लीजिए। आइए खारे जल का सबसे गहरा झील बताना है, मृत सागर, बैकाल, चिल्का या ह्यूरन। क्लास अच्छा लगे तो लाइक करना है और जो लड़के आज पहली बार आए हैं चैनल पे वो सब्सक्राइब कर लेंगे। और अभी भी बोल रहे हैं कि टेलीग्राम ग्रुप को जो लड़के ज्वाइन नहीं किए हैं कर लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए मृत सागर खारे जल का सबसे गहरा है और ये ऐसा है कि आप इसमें डूबने का प्रयास करेंगे तो भी नहीं डूब पाएंगे। आप इसमें कूद जाएंगे डूबने के लिए आत्महत्या करने में, तो इसमें नमक की मात्रा लवणीय इतना है, सैलिनिटी, कि आप इस पर तैरते रहेंगे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कुल उप-, उपलब्ध जल में पीने लायक जल कितना है? अब तो पता ही है कि लगभग तीन प्रतिशत पीने लायक है, दिन पे दिन ये कम ही होता जा रहा है, तो लगभग तीन प्रतिशत के देखिए ऑप्शन बी, दिन पे दिन ये कम हो रहा है। अब हमको तो लग रहा है कि दो दशमलव दो ही बचा होगा। आइए मीठे जल की सबसे ऊंची झील, मारिए इंपॉर्टेंट इसको, का क्या नाम है? मीठे जल का सबसे ऊंचा झील, तो ये है टीटीकाका। और ये ऐसा है कि ये झील के अंदर झील है, इसमें झील के अंदर झील। प्रश्न कंपटीशन वाले जो लड़के नौकरी की तैयारी करते हैं उसमें पूछता है वह कौन ऐसा झील है जिसके अंदर एक और झील है, तो वही टीटीकाका है। आइए तेरह नंबर क्वेश्चन, इनमें राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना कौन सी है? कमेंट दीजिए, जो भी लोग जुड़े हैं कमेंट देते चलिए। चंबल, नागार्जुन, इंदिरा गांधी, भाखड़ा नंगल। राजस्थान, राजस्थान पूछा है तो राजस्थान में आपको पता है कौन है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना, भाखड़ा नांगल सतलज रिवर पे है, ठीक। नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पे, चंबल, चंबल नदी ये कोटा में है, ठीक। लेकिन पूछा है कोटा भी राजस्थान में ही है, लेकिन पूछा है सबसे महत्वपूर्ण, तो सबसे महत्वपूर्ण इंदिरा गांधी नगर परियोजना।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण है? मतलब उस परियोजना को बनाया ही इसलिए गया है ताकि बाढ़ को रोका जा सके। और ये हम आपको हिंट कर दें, ये बिहार और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। नेपाल से पानी छोड़ा जाता है तो ये बिहार में आके बाढ़ का एक रूप धारण करता है और ये है कोसी परियोजना। बिहार का शोक इसी को बोला जाता है। क्वेश्चन नोट कीजिए, बिहार का शोक किसे कहते हैं? तो कोसी को बोलते हैं, याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल किस प्रकार का संसाधन है? चक्रीय, जैव, अजैव या अनवीकरणीय? तो आपको पता है कि जल को एक बार अगर हम खर्च करते हैं तो भाप बन के ऊपर जाता है, बादल बनता है, फिर धरती पे पानी के रूप में आ जाता है। तो ये एक चक्रीय संसाधन है, यानी एक आप लोग वाटर साइकिल पढ़े होंगे, वाटर साइकिल यानी जल चक्र। तो यही चक्र यानी जल एक कैसे संसाधन है? तो चक्रीय संसाधन है। आइए सोलह नंबर क्वेश्चन, भारत में प्रयुक्त कुल जल का सबसे अधिक समानुपात किस क्षेत्र में है? मतलब सबसे ज्यादा वेटेज किस क्षेत्र में दिया जाता है? उद्योग, सिंचाई, घरेलू या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है कि भारत का पानी सबसे ज्यादा सिंचाई यानी इरिगेशन, इरिगेशन फील्ड में, खेती बाड़ी में सबसे ज्यादा उपयोग किया जाता है। ओके, ये सब क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोग लॉजिक लगा के भी कर सकते हैं। आइए, पृथ्वी का कितना प्रतिशत भाग जल धरातल से आच्छादित है? इंपॉर्टेंट कर लीजिए भाई लोग, बहन लोग भी, जो भी लड़, भाई लड़की होगी तो कहेगी खाली लड़के को पहचानते हैं, हम लोग घर के भागल हैं ना भाई, सब मेरे लिए प्रिय है यार, ऐसा मन में भाव मत रखना। Seventeen number question, option number B, इकहत्तर प्रतिशत जल ऑलरेडी आपको पता है, तीन चौथाई, ये भी लिखा हुआ आ सकता है। ठीक, पृथ्वी का कितना प्रतिशत भाग जल से घिरा हुआ है, और आ जाएगा आपको ऐसे करके, तो तीन चौथाई याद रखिएगा। अब प्रतिशत में है तो इकहत्तर प्रतिशत। आइए, निम्नलिखित नदियों में किस नदी में सबसे ज्यादा पुनः प्रतियोग भूमिगत जल संसाधन है? गोदावरी, गंगा, ब्रह्मपुत्रा या सिंधु? इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ये थोड़ा ऊपर लेवल का क्वेश्चन है। ऊपर लेवल माने हाई लेवल। अब हाई लेवल को माने छत पे जाके मत पढ़ने लगना।
तो right answer option number C Brahmaputra नदी। ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का ये बहुत इंपॉर्टेंट नदी है। गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है, ब्रह्मपुत्रा नदी सबसे चौड़ी नदी है और इसकी धारा सबसे तेज होती है। आइए उन्नीस नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, राष्ट्रीय जल नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ सतासी या उन्नीस सौ नब्बे? बहुत ही शानदार जानदार क्वेश्चन और सही जवाब 1987। आइए बीस नंबर क्वेश्चन, लाइक जो लड़के नहीं किए हैं भाई एकदम तुम लोग गलत कर रहे हो, जान जाओ भरोसा उठ जाएगा। तबीयत खराब था उसके बावजूद भी क्लास ले रहे थे, अभी भी ले रहे हैं। इंद्रपुरी जलाशय परियोजना किस राज्य में है? हमारा प्यारा बिहार, सबका प्यारा बिहार, बिहार में बहार है। ठीक, आओ देश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? इंपॉर्टेंट करो। देखो ये दो ऑप्शन तो काट दो सबसे पहले, ए और डी। इन दोनों ऑप्शन में हमेशा कोई ऊपर चला जाता है तो कोई नीचे चला जाता है, लेकिन अभी वर्तमान में ये क्वेश्चन आपके परीक्षा में आए तो आपको ऑप्शन बी करना है, मानसिन राम। ठीक, चेरापूंजी मत कीजिएगा। एक साल दो साल के लिए ऊपर हुआ था, लेकिन अभी भी वर्तमान में हमारे भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा मानसिन राम। ठीक, मासिन राम भी लिखा आता है कहीं कहीं, कहीं कहीं मानसिन राम भी लिखा आता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, देश की कुल विद्युत का कितना हिस्सा जल विद्युत से प्राप्त होता है? मतलब जितना हम लोग बिजली इस्तेमाल करते हैं उसमें से कितना जल विद्युत से प्राप्त होता है? 10, 45, 15 या सत्रह दशमलव उनतालीस। हाँ, अब हमको पता है कि टेढ़ा है मेढ़ा है, ये लगभग 18%, ठीक, इसको लगभग 18% कर लीजिएगा। आइए, गंडक परियोजना कहाँ विकसित है? मतलब गंडक परियोजना कहाँ है ये बताइए। तो यार पता है गंडक नदी बिहार में है, क्या इतना तीन पाँच पढ़ना है। नेक्स्ट, चंबल परियोजना के अंतर्गत तीन बांध गांधी सागर, राणा प्रताप सागर कहाँ बनाए गए हैं? ठीक, तो ये कोटा राजस्थान, ओके, बनाए गए हैं, याद रखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी नदी, भारत की सबसे लंबी नदी, मिस टाइपिंग मिस्टेक है, अभी हम बताए हैं गंगा नदी जिसका लंबाई है 25-25 किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र सबसे चौड़ी नदी है, सबसे चौड़ी नदी। ये आज का हमारा आखिरी प्रश्न था। हम लोगों ने इसमें 25 प्रश्न किए हैं, जिनका भी 20 से ज़्यादा आ रहा है उनकी तैयारी एकदम सुपर डुपर हिट चल रही है। जिनका 15 से 20 आ रहा है, 15 से 20 के अंतर में है, वो अपनी तैयारी को और बेहतर करें। और जिनका 10 से 15 के बीच में है, मतलब उनको अभी तैयारी करने की आवश्यकता ज़्यादा है। तो friends, and and best of luck for your board exam. और फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि टेलीग्राम ग्रुप में सारी सूचना भेज दी जाती है, तो जो लड़के ज्वाइन नहीं किए हैं कर लेंगे। तीनों सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और जिस तरह ये जल संसाधन है, कल कौन सा पढ़ के आना है, इसकी जानकारी आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज दी जाएगी। और अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, फ्री में पढ़ते रहिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शेयर वेयर कर दे या करना यार, थोड़ा सा तुम लोग भी मजाक करते हो, करते नहीं हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।